बामा सार्सी पुलिस फैमिली वेलफियर एसोसियेशन के बैनर तले रिजर पुलिस लाइन में पुलिस परिवार तथा उनके बच्चों एवं बच्चों को आत निर्वर बनाने के लिए सिलाई कढ़ाई टेलरिंग कोर्स आदी की जानकारी दी गई इस उसर पर प्रतिसार निरिच्चक उमेश कुमार दुबे नंद जी यादो सुभाज भारती सही ट्रेनर और पुलिस कर्मियों के परिजन मौजूद रहे इस समझ में गोरकपुन नियूस से बात करते हुए ट्रेनर और पुलिस लाइन के आराई उमेश कुमार दुबे ने कहा है ऐसे चलाएढ यहां से तागा ऐसे डालके रही नहीं ही थे नियूसे फटा मुड़ा तेक अबरे जाव चर्फता है प्रशे नेगे जेख रहे हैं अब को ऐसे बहुत जड़े नियूसे तट ऐसे वित क्या आपके हुरे हैँ पुलिस है जाए गो जाए बहुत देख रहे इसे तरह कड़ाई जो है धागमची करकी पेश्मेंट का कपड़ा है और इसको इस तरह जो है बनता है ये सिलाई ये सेव है ये कपड़े की अलमारी है इतना बढ़िया बहुत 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 इस तरह का बच्चे है ये सब पुलिस लाएं के बच्चे हैं और फाल लगा जाता है बच्चे आते हैं शिलाई शीकते हैं और सिलाई सिकर अब घर चले जाते हैं और बच्चों को सिखाया भी जाता है पुलिस लाएं के बच्चे बच्चियों को उनको समय समय पर योगा सिलाई कढ़ाई यों समाज के प्रती जाग्रूप किया जाता है जिसे कि वो आत्म निर्भर बां सकें इवन मास्क सिलना और कढ़ाई सीखना बुनाई करना इस टाइप के काम हमारे टेलर मास्ट्रों द पता बताया जाता है जो कि हफते में दो या तीन दिन वो आती हैं और वहां पे कल्याड के इंदर में सीखती है यह पुलिस के बच्चे लिए सॉम आत्निर्भर बनने के लिए और पुलिस की तरफ से पुलिस हो बामा सार्थी विलफेर रेसोसीशन की तरफ से इनको एक इस टाइप से बनाया जाए कि ये स्वायम आत्म निर्भर रख सके जीवन में अपने आप आगे बढ़ें और आगे बढ़ते रहें और अपने पेरों पे खड़ें